वेलकम टो माई चैनल सब्दियां आ गई है और इस मौसम में हम सब पूनी कपड़े पहनते हैं और रजाई में जब उन कपड़ों को लेके जाते हैं इस तरह की समस्या हर घर में आती है चाहे को कितना भी अच्छा कपड़ा हो इसकी वज़े से सारा उस कपड़े का शो भीगड़ जाता है इसके लिए एक सबसे अच्छा सोलूशन है वैसे तो मार्केट में लें टरेमोवर मिलता है लेकिन हर एक को वो इसली अवेलेबल नहीं हो पाता तो आज में इसके लिए आपकी घर में मिलने वाली चीज से इसको साफ करने का तरीका बताने वाली हूँ यह है स्पंज और इधर स्कॉच ब्राइट लगा है यह वाला लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और यह स्कॉच ब्राइट पर आज आएंगे यह देखिए जितने भी कपड़ें पर रोएं आ रहे हैं वो सब आप ऐसे रगड़ते जाएए और यह सब निकलते जाएंगे इसली और दुबारा आएंगे भी नहीं और ना इससे कोई कपड़ों को नुकसान होगा थोड़ी सी देर में आपका कपड़ा बिल्कुल नए के जैसा हो जाएगा सिंपल स्कॉच ब्राइट से हाथ खराब होने का डर रहेगा इससे हम पकड़ेंगे तो स्पंज वाली साइड हमारी तरफ आएगी तो उंगलियों में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी इसको बस सब तरफ से इसे गुमाते जाई है यह देखिए जरासी देर में सारे रोय हट गए और यह सब इस स्कॉच ब्राइट पर आ गए देख सकते हैं आप कितने सारे रोय आ गए जहां जहां भी आपके कपड़े पर रोय आ रहे हैं बस आपको कुछ नहीं करना है इस तरह से स्कॉच ब्राइट फिराते जाना है यह काम बच्चे भी इजी ली कर लेंगे इसके लिए आपको अलग से टैम निकालने की जुरूत नहीं है बस जहां भी कपड़े पर रोय दिखते जा रहे हैं आप इसको फेड़ दे जाईए थोड़ी से देर में यह बिल्कुल साफ हो जाएगा अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो प्लीज कमेंट करें और बताएं कैसा लगा आपको यह और आप अगली वीडियो में क्या चीज देखना चाहतें और मेरे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें यह देखिए सब तरफ से मैंने इसको ऐसे ही साफ किया है और यह जितने भी रोए हैं यह सब इसको जब्राइट पर आ जाएंगे जहां जहां भी लगता है सब जगे अब फिरते जाएए पांच मिनिट भी लगेंगे और कपड़ा बिल्कुल नए जैसा हो जाएगा ओनी कपड़ों के लिए बहुत ही अच्छा काम है और रोए अक्सर आते ही है यह देखिए यह देखिए सब रोए गायब हो गए और यह सब इसको जब्राइट पर आ चुके हैं आप भी एक बार ट्राय करिए और कमेंट्स में बताएए थैंक्स फोर वाजिंग